प्रधानमंत्री narendramodi ने शपथ लेने के बाद सोमवार को प्रधानमंत्री कार्यालय पहुंचकर कार्यभार संभालने के बाद सबसे पहले किसान सम्मान निधि की फाइल मंगवाई और किसानों को तोहफा देते हुए सत्रहवीं किश्त जारी करने की फाइल पर हस्ताक्षर किए हैं। तो वहीं प्रधानमंत्री कार्यालय के कर्मचारियों ने मोदी का स्वागत किया। आपको बता दें कि तीसरी बार लगातार प्रधानमंत्री पद की शपथ लेने के एक दिन बाद ही पीएम narendramodi ने किसानों को लेकर बड़ा फैसला किया। तो वहीं पीएम मोदी ने सोमवार को किसान सम्मान निधि का निधि की सत्रहवीं किश्त जारी करने की फाइल पर हस्ताक्षर किया है। इसमें नौ करोड़ तीन लाख किसानों को लाभ होगा। वहीं लगभग बीस हजार करोड़ रुपए वितरित किए जाएंगे। तो वहीं पीएम मोदी ने फाइल पर साइन करने के बाद कहा कि किसानों के कल्याण को लेकर सरकार प्रतिबद्ध है। हम किसानों के कल्याण के लिए ज्यादा से ज्यादा काम करना चाहते हैं। इसको लेकर हमारी सरकार लगातार काम कर रही है और आगे भी करती रहेगी। इससे पहले पीएम मोदी ने फरवरी में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के तहत देश के करोड़ों किसानों को सोलहवीं किश्त जारी की थी। केंद्र सरकार की पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत किसानों को प्रतिवर्ष छह हजार रुपए की सहायता राशि प्रदान की जाती है। तो वहीं बता दें कि पैसा सीधे लाभार्थियों के बैंक खातों में जमा होता है। दो दो हजार रुपए की तीन किश्तों में किसानों के बैंक खातों में पैसे भेजे जाते हैं। इस योजना के तहत हर चार महीने में एक बार पैसे भेजे जाते हैं।
न्यू वीडियोस की अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें इंडियन न्यूज़ को और बेल आइकन को दबाएं।
ये है इंदू ब्रॉडकास्टिंग प्राइवेट लिमिटेड और आप देख रहे हैं इंडियन न्यूज, हर पल, हर क्षण, हर सच।